दिल्ली में दोस्तों एक दलित बाल्मीक की 9 साल की बेटी के साथ रेप किया जाता है चार लोगों के द्वारा और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है। हत्या करने और रेप करने से पहले हुई थी शराब की पार्टी। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी जानकारी यहाँ पर लेंगे। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना दिल्ली के पुराना नांगल गांव की है, जहां पर एक मज़ार पर एक महिला अपनी 9 साल की बेटी को लेकर आती है। वह भीख मांगती है वहां पर बैठकर और वह महिला वाल्मीकि समाज से बिलोंग करती है। वहाँ पर भीख मांगती है, अपना गुजर बसर करती है, अपना परिवार चला रही होती है। लेकिन दोस्तों, गरीब लोगों को जो अमीर लोग होते हैं वो सिर्फ चींटी मकौड़ियों की तरह समझते हैं। यहाँ पर वह दोनों माँ बेटी बैठे थे, तभी जो 9 साल की बेटी होती है वह कहती है कि माँ मुझे प्यास लगी है। तो वहीं पर एक शमशान घाट था और उस शमशान घाट के अंदर एक वाटर कूलर रखा था जहाँ पर लोग पानी पिया करते थे, ठंडा पानी रहा करता था। तो यहाँ पर वह माँ कहती है अपनी बेटी से कि जाओ शमशान घाट में वाटर कूलर रखा है, वहाँ पर जाकर पानी पियाओ। तो वह जो बेटी होती है 9 साल की, वह पानी पीने के लिए चली जाती है। लेकिन दोस्तों बहुत देर हो जाती है, वह बेटी वापस नहीं आती है। और जो माँ होती है बहुत देर तक बैठी बैठी इंतज़ार करती रहती है, लेकिन जब उसकी बेटी नहीं आती है तो वो उठ करके उस वाटर कूलर के पास तक जाती है जो कि शमशान घाट के अंदर रखा हुआ था। वहाँ जाकर देखती है तो उसकी बेटी मृत पड़ी हुई थी और उसकी बेटी के हाथ जला हुआ था। और वहीं पर जो उस शमशान घाट का पुजारी है जिसका नाम था पंडित राधेश्याम, वह और उसके साथ कुलदीप कुमार, लक्ष्मी नारायण नाम का व्यक्ति और एक सलीम नाम का व्यक्ति, ये चार लोग वहाँ पर कुछ लकड़ियों को चुन रहे थे, यानी कि एक चिता बना रहे थे। अब यहाँ पर वो अपनी बेटी को देखकर रो-, जोर-जोर से रोने लगती है कि इससे क्या हो गया, ऐसे क्या हो गया। उधर जो पंडित था जिसका नाम राधेश्याम था, वह उससे कहता है कि जो हुआ सो हुआ, अब इसका अंतिम संस्कार कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर वह एक माँ थी, वह विरोध करती है कि ऐसे कैसे अंतिम संस्कार कर दोगे, मैं पुलिस को बुलाऊंगी। अब यहाँ पर वह जो चारों लोग होते हैं ज़बरदस्ती उसका अंतिम संस्कार करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर हंगामा हो जाता है और यहाँ पर लोग इकट्ठे हो जाते हैं। वहाँ पर जो अंतिम संस्कार करने वाले थे वो चार लोग थे, मैं बता चुका हूँ आपको, राधेश्याम पंडित, कुलदीप कुमार, लक्ष्मी नारायण और सलीम नाम का एक व्यक्ति था। इन चारों की उम्र उनचास वर्ष से तिरसठ साल के बीच की थी। तो यहाँ पर अब गहमा गहमी का माहौल हो जाता है और दोस्तों माँ बाप न्याय की गुहार लगाने लगते हैं और न्याय मांग रहे होते हैं। तभी भीड़ जैसे इकट्ठी हो जाती है, तकरीबन 200 लोगों की भीड़ वहाँ पर इकट्ठी हो जाती है। तो भीड़ में से एक व्यक्ति निकल कर आता है और उस बच्ची के पिता के मुंह पर थप्पड़ जड़ देता है, क्योंकि अब उसके पिता को भी बुला लिया था उसकी माँ ने। तो यहाँ पर उसके मुंह पर थप्पड़ जड़ दिया जाता है और उसके हाथ में बीस हज़ार रुपये रखे जाते हैं कि इस मामले को यहीं दबा दो। लेकिन दोस्तों माँ बाप को न्याय चाहिए था, उनके तो, उनका तो कलेजे का टुकड़ा मरा था। और भीड़ इकट्ठी हुई पड़ी थी, तकरीबन 200 लोग आ चुके थे।
और वहाँ पर उस डेड बॉडी को जला रहे थे वो चारों लोग, उसका अंतिम संस्कार कर रहे थे। इधर डेड बॉडी जल रही थी, उधर माँ बाप बिलख रहे थे कि हमारी बेटी को मत जलाओ, हम इसकी जांच पड़ताल करवाएंगे। उसके बाद पुलिस को वहाँ पर कोई फ़ोन कर देता है कि यहाँ पर एक लड़की के साथ बलात्कार करके उसको जलाया जा रहा है, उसका अंतिम संस्कार किया जा रहा है। पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, आग को बुझाती है, लेकिन तब तक वह लड़की पचानवे परसेंट जल चुकी थी, उसके सिर्फ पैर बाकी थे। उस लड़की के पैर निकाले जाते हैं, लेकिन उनसे इतना सबूत इकट्ठा नहीं होता है। तो यहाँ पर मामले को अब रफा दफा कर दिया जाता है और अब दूसरे दिन मामला तूल पकड़ जाता है, क्योंकि किसी ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाल दिया था। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, पुलिस उन चारों लोगों को पकड़ती है, उनके ऊपर हत्या का, बलात्कार का और पॉक्सो एक्ट की धारा के तहत मामला दर्ज करती है। और फिर यहाँ पर सबूत तो कुछ था नहीं और सबूतों के अभाव में अब यह केस फीका पड़ता जा रहा था, लेकिन तभी सोशल मीडिया पर यह केस दोबारा से उफनता है और फिर लोगों को पता चलता है इसके बारे में। फिर वहाँ पर दोस्तों राहुल गांधी पहुँचते हैं और अरविंद केजरीवाल भी पहुँचते हैं और अरविंद केजरीवाल 10 लाख रुपए देने की बात करते हैं उस लड़की के माँ बाप को, और यहाँ पर फिर इस मामले को आगे बढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों एक जो शमशान घाट में रहने वाले लोग थे, उन्होंने एक 9 साल की बच्ची के साथ रेप किया था। रेप करने के बाद उसको मार दिया था, कहीं ये किसी और से ना कह दे, फिर उसको जला दिया था और उसकी माँ उसे देखती रही थी उसको जलते हुए, और पूरी भीड़ वहाँ पर इकट्ठी हो गई थी। तो ऐसे दरिंदे भी समाज, देश और दुनिया के अंदर रहते हैं। एक 9 साल की मासूम बच्ची के ऊपर भी जब उन लोगों को तरस नहीं आया तो कैसे लोग होंगे वो लोग। और यहाँ पर बताया जा रहा है, एक पत्रकार वहाँ पर पहुँचती है तो वहाँ पर दिखाया जाता है कि वहाँ पर शराब की बोतलें पड़ी हुई थी और इस कांड को करने से पहले उन चारों लोगों ने शराब पी थी। शराब पीने के बाद एक लड़की को हवस का शिकार बनाया और फिर उसको उसकी माँ के सामने ही चिता में जला दिया। आखिर कब तक इस तरह से इस देश और दुनिया के अंदर होता रहेगा? लोग कब तक जागरूक नहीं होंगे और कब अपने हक की आवाज़ उठाएंगे? अगर यहाँ पर यह मामला तूल नहीं पकड़ता और अगर यह मामला किसी गांव में होता, दिल्ली जैसे शहर में नहीं होता, तो गांव में इसको दबा दिया जाता, किसी को कानों कान भनक नहीं लगती। लेकिन यह मामला दिल्ली में था, फिर भी इसके सबूत भी दबा दिए गए थे और फिर भी बड़ी मुश्किल से यहाँ पर उस बच्ची को न्याय मिला था। तो दोस्तों ऐसी घटना दुनिया के अंदर हो रही है, इनसे सावधान रहें, सतर्क रहें। सबसे पहले तो अपनी बच्चियों को अकेला ना छोड़ें, कभी भी किसी के ऊपर भरोसा ना करें, अपनी बच्ची के साथ जाएं। जो भी कोई ज़रूरत है, बाज़ार जाना है, कहीं भी जाना है, बच्चों को अकेला बिल्कुल भी ना छोड़ें। यहाँ तक कि पड़ोसियों के घर भी बच्चियों को अकेला ना छोड़ें, क्योंकि आज के ज़माने में इंसानों की खालों के अंदर न जाने कौन सा भेड़िया छुप कर बैठा है, इस बात का किसी को पता नहीं है। ऊपर ऊपर से मीठी मीठी बातें, अंदर अंदर से न जाने क्या कर दे कोई। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें, हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।